Hello everyone, very very good morning. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, 6 अप्रैल की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सभी लोग एक बार बताएंगे वॉइस क्लियर आ रही है और वीडियो को शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे ताकि सभी बच्चे लाइव आ सकें। और भी क्लासेस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। आज की इस क्लास में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सेलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष B.Ed entrance exam, DElEd entrance exam में पूछे जाते हैं। तो पूरी क्लास ध्यान से देखना, जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हों कमेंट बॉक्स में अपना रियल स्कोर ज़रूर बताना। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। एक बार फिर से सभी को गुड मॉर्निंग भाई। वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ गया है कि तूती बोलना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? बताएंगे सब लोग। तूती बोलना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? रोब होना, प्यार होना, झगड़ा होना या संगीत बजना। 51 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। तूती बोलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? रोब होना होता है। क्या होता है? रोब होना। ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तिल का ताड़ करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तिल का ताड़ करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तुच्छ बात को महत्व देना, छोटी चीज को बड़ी कर देना, सच्चे व्यक्ति को झूठा साबित करना या निर्लज्ज होना। तो बताएंगे सब लोग तिल का ताड़ करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है। वीडियो को भाई लाइक करते रहेंगे सब लोग जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं। चलिए, तिल का ताड़ करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? छोटी चीज को बड़ी कर देना, यही होता है तिल का ताड़ करना मुहावरे का सही अर्थ, छोटी चीज को बड़ा कर देना। 52 का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कमर कसना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? बताएंगे सब लोग कमर कसना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? सतर्क रहना, दृढ़ निश्चय करना, दंडित करना या परिश्रम करना। बहुत ही अच्छे प्रश्न है। कमर कसना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो कमर कसना मुहावरे का सही अर्थ होता है दृढ़ निश्चय करना। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए, गुजारा में प्रत्यय बताना है। गुजारा में प्रत्यय कौन सा है? बहुत अच्छे, सभी को गुड मॉर्निंग। गुजारा में प्रत्यय बताएंगे सब लोग। चलिए, बहुत अच्छे। 54 का राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। आऊ होगा नहीं, आड़ी होगा नहीं, अग होगा नहीं, तो आ प्रत्यय हो जाएगा गुजारा में। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए, पिटाई में प्रत्यय बताइए। पिटाई में कौन सा प्रत्यय है? पिटाई में कौन सा प्रत्यय है? आओ होगा नहीं, आप होगा नहीं, आका होगा नहीं, तो आई प्रत्यय हो जाएगा। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। चुनाव में प्रत्यय बताना है। चुनाव में कौन सा प्रत्यय है? बताएंगे सब लोग। चुनाव में प्रत्यय कौन सा है? बहुत ही सरल प्रश्न है। 56 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। चुनाव में प्रत्यय कौन सा है? तो चुनाव में प्रत्यय है आओ प्रत्यय। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। राक्षस शब्द का पर्यायवाची है इसमें कौन सा? बताएंगे सब लोग। राक्षस शब्द का पर्यायवाची है इसमें कौन सा? आदर्श, चक्षु या दानव या आसूची।
चक्षु तो आंख का पर्यायवाची है, तो राक्षस शब्द का जो इसमें पर्यायवाची है वो है दानव। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन देवता का पर्यायवाची नहीं है? बताएं सब लोग, 58 का जवाब दीजिए। देवता का पर्यायवाची इसमें कौन सा नहीं है? देव, सुर, अमर, अविनीत। तो देवता का पर्यायवाची इसमें जो देखिए आपका नहीं है, अविनीत नहीं है। ऑप्शन यहाँ पे आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन आरंभ का पर्यायवाची है? 59 का जवाब दीजिए। आरंभ का पर्यायवाची आराम, आधार, विश्रांति, शुरुआत। तो आरंभ का पर्यायवाची इसमें आपका जो है शुरुआत है, ठीक है ना, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन आरोप का पर्यायवाची शब्द नहीं है? अभियोग, आरोप, आक्षेप, आक्षेप या इल्जाम या हमला। बताइए आरोप का पर्यायवाची शब्द नहीं है कौन सा इसमें? 60 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। तो आरोप का पर्यायवाची शब्द इसमें देखिए इल्ज़ाम है, आक्षेप है, अभियोग है, हमला, इसमें आरोप का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ऑप्शन डी वाला करेक्ट हो जाएगा। अलंकार शब्द का पर्यायवाची होगा क्या? बताएंगे सब लोग। 61 का जवाब देंगे। अलंकार शब्द का पर्यायवाची होगा। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दोगे सभी लोग और शेयर कर दोगे, और चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी B.Ed entrance exam की अपडेट आएगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। आगे जब आपका बीएड में एडमिशन हो जाएगा तो बीएड में प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनाई जाती है, बीएड में अच्छे परसेंटेज कैसे ले आते हैं एंड टीचिंग में क्या क्या करना होता है, सारी जानकारी मिलेगी। एंड टेट सीटेट एग्जाम को कैसे क्वालिफाई किया था, सारी जानकारी आपको मिलेंगी। टेट सीटेट एग्जाम की भी तैयारी आप लोग हमारे चैनल से कर सकते हैं। तो अलंकार शब्द का जो इसमें देखिए आपका पर्यायवाची होगा डियर, वो हो जाएगा आभूषण। क्या हो जाएगा? आभूषण हो जाएगा। संभावना शब्द का विलोम बताना है आपको। संभावना शब्द का 62 का राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का अगर आप लोगों को ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो संभावना शब्द का देखिए जो आपका विलोम होगा असंभावना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? असंभावना हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संकल्प का विलोम बताइए सब लोग। संकल्प का विलोम क्या होगा? संकल्प का असंकल्प होगा या संकल्पहीन होगा या असंबंध होगा या असंतोष होगा? बताइए भाई सब लोग। 63 का जवाब दीजिए। संकल्प का विलोम क्या होगा? संकल्प का 63 का जवाब दीजिए सब लोग। तो संकल्प का विलोम होगा असंकल्प। क्या होगा? असंकल्प हो गया। 63 का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। विशिष्ट शब्द का विलोम क्या होगा? विशिष्ट का, विशिष्ट शब्द का विलोम क्या होगा? 64 का राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। सामान्य होगा या विशुद्ध होगा या लघु होगा या अविवेकी होगा। तो विशिष्ट शब्द का विलोम हो जाएगा सामान्य। क्या होता है? सामान्य का विशिष्ट हो जाएगा, विशिष्ट का सामान्य हो जाएगा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। विकास शब्द का विलोम क्या होगा? विकास शब्द का बताएंगे सब लोग। विकास शब्द का विलोम है क्या? विनाश, विकृत, विकल, लक्षित।
65 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। सभी को गुड मॉर्निंग भाई, सभी को गुड मॉर्निंग। वीडियो की लाइक की संख्या बहुत ही कम है, तो फटाफट वीडियो को लाइक करो जितने भी लोग लाइक नहीं किए वीडियो को, और सभी लोग आंसर ज़रूर बताया करें। तो विकास शब्द का देखिए जो आपका विलोम होगा वो क्या हो जाएगा? विनाश हो जाएगा, ऑप्शन ए। शत्रुता का विलोम क्या होगा? शत्रुता का बताइए, शत्रुता का विलोम क्या होगा? मित्र होगा या मित्रता होगा या व्यस्त होगा या आशंकित होगा। तो शत्रुता का विलोम शब्द क्या होगा? मित्रता हो जाएगा, ऑप्शन बी। वागदान का संधि विच्छेद क्या होगा? बहुत ही सरल प्रश्न है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए सब लोग, वागदान का संधि विच्छेद क्या होगा? वाकधन दान, वागधन दान या वगधन दान या वागधन अन। तो वागदान का संधि विच्छेद क्या होगा? वाकधन दान हो जाएगा, ऑप्शन ए वाला। उद्योग में कौन सी संधि है? उद्योग में बताइए सभी लोग, 68 का राइट आंसर देंगे। उद्योग, उत्धन योग, तो इसमें व्यंजन संधि हो जाएगी, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए व्यायाम में कौन सी संधि है बताएंगे सब लोग, व्यायाम में कौन सी संधि है? व्यायाम में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि, गुण संधि, यण संधि, कौन सी संधि है? तो व्यायाम में देखिए जो आपकी संधि है वो है यण संधि। 69 का यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए जो अंतःस्थ व्यंजन होते हैं उसमें कटा हुआ जो आपका होता है, जैसे वाह हो गया, या हो गया, वाह हो गया, तो उसमें अगर लगा हुआ मिल जाए या वारा ला, ये कटे हुए मिल जाए तो वहाँ पे आपके जो है यण संधि होते हैं, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे शुद्ध वाक्य का चयन करना है। ये चार वाक्य हैं, चारों में से शुद्ध वाक्य कौन से हैं ये आपको बताने हैं। 70 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तुलसी और सूर अवधी और व्रज भाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। तुलसी और सूर क्रमशः अवधी और व्रज भाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। तुलसी अवधि के श्रेष्ठ कवि हैं और व्रज भाषा के सूर हैं। तुलसी अवधि के श्रेष्ठ कवि हैं और सूर ब्रज भाषा के हैं। तो इसमें देखिए आपका जो सही वाक्य है, शुद्ध वाक्य है, ये वाला है कि तुलसी और सूर क्रमशः अवधि और व्रज भाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। 70 का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। उसी प्रकार ये वाले में बताना है 71 में कि कौन सा इसमें जो है चारों में से शुद्ध वाक्य है। बताइए सभी लोग, 71 का जवाब दीजिए। स्वामी दयानंद सरस्वती ने हिंदी के द्वारा जनता को जगाया, स्वामी दयानंद सरस्वती ने हिंदी द्वारा जनता को जगाया, स्वामी दयानंद सरस्वती हिंदी द्वारा जनता को जगाए, या हिंदी के द्वारा दयानंद सरस्वती जो है ने जो है जनता को जगाया। तो इसमें भी आपका जो है बी वाला ही सही है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने हिंदी द्वारा जनता को जगाया था, ठीक है। चलिए इसमें भी बताना है, दो और बच्चे हैं शुद्ध वाले में, बताइए इसमें कौन सा सही है। उन्हें एक पुत्र है, उनको एक पुत्र है, उनका एक पुत्र है, उनके एक पुत्र है। 72 का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा?
ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, इसका जवाब देना क्योंकि बिल्कुल सरल प्रश्न है। चलिए 73 का जवाब दीजिए तब तक। पिछले सोमवार को स्कूल बंद है, पिछले सोमवार को स्कूल बंद रहेगा, पिछले सोमवार को स्कूल बंद होना है, पिछले सोमवार को स्कूल बंद था, तो यही आपका सही हो जाएगा। चलिए निम्नलिखित प्रश्नों में दी गई पंक्तियों में से प्रयुक्त रस के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक विकल्प सही है, यानी कि आपको बताना है इसमें रस कौन सा है। ये अखिया हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप रस रांची, ए बतियाँ सुन रोखी, इसमें रस कौन सा है ये आपको बताना है। 74 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है तो स्टार लगा के नोट कर लेना इस प्रश्न को, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अखिया हरिदर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप रस रांची, ए बतिया सुन रूखी, वियोग श्रृंगार रस है, इसमें ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। मन रे तन कागद का पुतला, क्या है? मन रे तन कागद का पुतला, लागे बूंद विनाशी जाए छिन में, गर्व करें क्यों इतना, भक्ति रस, संयोग श्रृंगार, करुण या शांत रस, कौन सा रस है बताएंगे सब लोग। तो इसमें देखिए शांत रस है, ऑप्शन डी। सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? शांत रस को या हास्य रस को या करुण रस को या श्रृंगार रस को? बताएंगे सब लोग सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? तो सर्वश्रेष्ठ रस माना जाता है श्रृंगार रस को। 76 का ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? देखिए जितने भी रस हैं उनके स्थायी भाव आपको याद होने चाहिए। बताएंगे सब लोग जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? वीभत्स का है, जैसे वीर का उत्साह होता है ना, करुण का शोक होता है, तो ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अद्भुत का क्या हो जाएगा बताएंगे सब लोग, कमेंट बॉक्स में छापेंगे। विस्मय, बहुत अच्छे। संलग्न शब्द में कौन सा उपसर्ग है? संलग्न शब्द में कौन सा उपसर्ग है? सन, सम, सा या शंख? 78 का राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। संलग्न शब्द में कौन सा उपसर्ग है? इसमें आपका सम उपसर्ग है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, दुस्साहस शब्द में उपसर्ग जुड़ा हुआ है कौन सा? दुस्साहस में उपसर्ग बताना है आपको। दुस्साहस शब्द में उपसर्ग है, दुस उपसर्ग है, ठीक है ना, ऑप्शन ए। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है इसमें। ये आपका अशुद्ध है, ये भी अशुद्ध है, ये भी अशुद्ध है, शुद्ध वाक्य आपका ये है इसमें पौराणिक। ओके चलिए बहुत अच्छे। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी सही है? यहाँ पे अंतरराष्ट्रीय लिखा हुआ है तो अंतरराष्ट्रीय शब्द कौन सा इसमें सही है, शुद्ध है, ये आपको बताना है। देखिए ये वाला आपका अशुद्ध है, ये भी अशुद्ध है, ये भी अशुद्ध है, ये वाला आपका बिल्कुल शुद्ध वाक्य है अंतर्राष्ट्रीय का। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है बताइए, कौन सा शब्द शुद्ध है इसमें?
अंतर्निहित कौन सा सही इसमें? ये अशुद्ध है, ये अशुद्ध है, ये अशुद्ध है, ये आपका शुद्ध है, अंतर्निहित। राधा कृष्ण में कौन सा समास है बताइए? राधा कृष्ण में, राधा कृष्ण में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास हो जाएगा या द्वंद्व समास हो जाएगा या द्विगु समास हो जाएगा या बहुव्रीहि समास हो जाएगा। तो राधा कृष्ण में आपका जो है द्वंद्व समास हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। त्रिभुवन शब्द में कौन सा समास है बताएंगे सब लोग? त्रिभुवन शब्द में कौन सा समास है? 84 का जवाब देंगे। त्रिभुवन शब्द में समास होगा द्विगु समास, जिसका पहला पद संख्यावाची हो उसमें आपका जो है द्विगु समास होता है, जैसे चौराहा हो गया। निर्भय शब्द में कौन सा समास है? निर्भय। पचासी का जवाब दीजिए। निर्भय, निर उपसर्ग लगा हुआ है ना, तो यहाँ पे अव्ययी भाव समास हो जाएगा आपका। गौशाला में समास बताना है, गौशाला, गौशाला में समास कौन सा है? तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन डी। दोहे में कितने चरण होते हैं? दो, छः, चार, आठ। कितने होते हैं दोहे में बताइए सब लोग। दोहे में कितने चरण होते हैं? चार चरण होते हैं, ऑप्शन बी। ध्रुव स्वामिनी के रचयिता कौन है बताइए? ध्रुव स्वामिनी के रचयिता, very very most important question आपके एग्जाम के लिए, कई बार कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। बताएंगे ध्रुव स्वामिनी के रचयिता कौन है भाई? जयशंकर प्रसाद हैं। बहुत ही सरल प्रश्न था, ऑप्शन ए। कलम का सिपाही के लेखक कौन है बताइए? नवासी का जवाब दीजिए। कलम का सिपाही के लेखक कौन है? प्रेमचंद है या अमृतलाल नागर है या अमृत राय या कमलेश्वर? कलम का सिपाही के लेखक कौन है? अमृत राय जी हैं, ऑप्शन बी। बाबा बटेसर नाथ के रचनाकार कौन है बताइए? बाबा बटेसर नाथ के रचनाकार कौन है? नागार्जुन, राजेंद्र यादव, नामवर सिंह, महादेवी वर्मा। तो बाबा बटेसर नाथ के रचनाकार हैं नागार्जुन, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हुआ हो कहलाता है क्या? वाक्यांशों के लिए शब्द है, बताएंगे सब लोग। जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हुआ हो उसके लिए शब्द क्या होगा? स्कंदगुप्त होगा, आजात शत्रु होगा, या आजान बाहु होगा, या आजेन होगा। उसके लिए शब्द होगा आजात शत्रु, जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हुआ हो, ऑप्शन बी। धन को व्यर्थ ही खर्च करने वाला होता है, क्या होता है? इसके लिए शब्द क्या होगा? धन को व्यर्थ ही खर्च करने वाले के लिए अपव्ययी हो जाएगा, ऑप्शन डी। जिसके हस्ताक्षर नीचे अंकित हो उसके लिए शब्द क्या होगा? जिसके हस्ताक्षर नीचे अंकित हो उसके लिए शब्द क्या होगा? अधो हस्ताक्षर करता हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, कमल नयन को छाड़ी महात्म और देव को ध्यावे में अलंकार कौन सा है? 94 का जवाब देंगे। कमल नयन को छाड़ी महात्म और देव को ध्यावे में कौन सा अलंकार है? इसमें रूपक अलंकार है, ऑप्शन डी। समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण कौन सा है बताइए? समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण कौन सा है? अंगूर इसमें हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। लड़का दौड़ता है, इस वाक्य में लड़का किस संज्ञा का उदाहरण है? लड़का जातिवाचक हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। संज्ञा विकारी शब्द होते हैं, इनमें से कौन संज्ञा शब्दों में विकार उत्पन्न नहीं करता है? लिंग, वचन, कारक या विशेषण। विशेषण जो है शब्दों में विकार उत्पन्न नहीं करता है, ठीक है। चलिए, घर पर माँ है, इस वाक्य में पर किस कारक की विभक्ति है? अधिकरण में पर, ये जो है विभक्ति है अधिकरण की, ठीक है। संप्रदान के लिए, अपादान को के लिए, संबंध का की केरी, ठीक है, ये आपको याद रखना है विभक्ति चिन्ह। राम ने कहा कि वह बाजार जा रहा है, इस वाक्य में वह क्या है? संज्ञा है या सर्वनाम है या विशेषण है या अव्यय है? सर्वनाम है वह, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सर्वनाम का भेद नहीं है? बताएंगे सब लोग। सर्वनाम का भेद नहीं है कौन सा? निजवाचक, प्रश्नवाचक, पुरुषवाचक, ये सर्वनाम के भेद हैं, गुणवाचक इसमें नहीं है। ऑप्शन सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये किसका भेद है सभी लोग जरूर से जरूर बताएंगे, बिल्कुल सरल प्रश्न है, ओके ना। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की जो है हिंदी की क्लास। कैसी रही क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। ऐसी ही डेली क्लासेस देखने के लिए education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी B.Ed entrance exam की अपडेट है, टीचिंग एग्जाम की कोई भी अपडेट है, वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। कुछ भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। आप सभी को बताएं कि बीएड प्रवेश परीक्षा की जो अब तिथि है वो बढ़ाकर 24 अप्रैल से 9 जून कर दी गई है। तो आप लोगों के पास पर्याप्त समय है। इधर आपका अप्रैल है, मई रहेगा पूरा और जून भी रहेगा, उधर वन वीक आपका जो है जून में भी रहेगा प्रैक्टिस करने के लिए, ठीक है। तो अभी आपके पास पर्याप्त समय है, डेली आप लोग हमारी क्लासेस ज्वाइन करें, बिल्कुल फ्री में आप लोग हमारे चैनल से अपनी जो है बीएड प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। तो आज ही सब्सक्राइब करें और डेली क्लासेस आप लोग देखना शुरू कर दें, जितने भी क्लासेस होती हैं। चलिए मिलते हैं अगली क्लास पे। इसकी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है education with Sahil, link video को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं, एक बार प्ले लिस्ट आप लोग ज़रूर से ज़रूर चेक करेंगे, वहाँ पे आपको सारी की सारी क्लासेस हर सब्जेक्ट की मिल जाएंगी। Thanks for watching, bye bye, take care.